प्रॉफिट आता है। आपका खुद का तो भला होगा ही होगा, आपका परिवार जो समृद्ध होगा ही होगा। सिर्फ इस पुश्त में ही आपका परिवार समृद्ध नहीं रहेगा, आर्थिक संपन्नता ही नहीं रहेगी, परंतु आपका जो परिवार है पुश्त दर पुश्त आर्थिक संपन्नता प्राप्त कर लेगा। एक ऐसा बिजनेस है। यहाँ पे जब आपकी आर्थिक संपन्नता होगी परिवार की, तो आपका पूरा परिवार जब उनकी सब जरूरतें पूरी हो जाएंगी कंपनी के प्रॉफिट से जो आप कमाएंगे, उस प्रॉफिट को लोगों में भी बांटने का आपको दिल करेगा, क्योंकि यहाँ पे वो हैं जिनके ये दिमाग की उपज है और दो, दो शुरू की थी। इसमें जो प्रोडक्ट हम कहेंगे जो हमारे दुकान में सजाया जाएगा, जो सामान सजाया जाएगा, वो 2018 से यहाँ पे बनाना शुरू कर दिया था। पहले तो ऐसा सोचा गया था कि ये जो सामान बनाना है, जिनको हम यहाँ पे आर्ट IT product बोलते हैं, IT product कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आपने देखा होगा, इंस्टाग्राम देखा होगा, फेसबुक देखी होगी, जूम मीटिंग तो हम कर ही रहे हैं, ईमेल देखी होगी या व्हाट्सएप देखा होगा, तो इसी को ही आप IT product बोलते हैं। यहाँ पे भी एक से एक उम्दा, इससे भी बढ़िया और इससे भी बहुत तरीके के, बहुत तरह के IT product इस कंपनी के पास हैं। 2018 में जब इन्होंने सोचा था बनाएंगे, उन्होंने कहा कि बाहर से बनवा के ये प्रोडक्ट जो है यहाँ पे हम उसका बिजनेस करेंगे, परंतु जब ये पाया गया कि बाहर से बनाए हुए प्रोडक्ट का उतनी हाई क्वालिटी नहीं है, तो कंपनी ने 2019 अप्रैल में डिसीजन लिया कि ये जो Onpassive कंपनी है ये खुद ही इन प्रोडक्ट्स को बनाएगी, अपने ही इंजीनियर्स लगाएगी और अपने ही ये प्रोडक्ट, प्रोप्राइटरी प्रोडक्ट जिसको बोलेंगे, वो बनाएगी। तो अप्रैल 2019 में इस कंपनी ने बेंगलोर में अपना एक छोटा सा दफ्तर खोल के वहां पे जितने भी इंजीनियर्स इन्होंने रिक्रूट किए वो उस दिन से लेके आज तक लगातार काम कर रहे हैं।
अब आस्ते आस्ते प्रोडक्ट बनाने के लिए हमको जितने आदमी चाहिए थे वो सिर्फ बेंगलोर के ऑफिस में ही वो हमारे लिए सफिशिएंट नहीं थे, वो हमारे लिए पूरे नहीं थे। इसलिए कंपनी ने अपनी इस चीज का विस्तार करने के लिए हैदराबाद स्टेशन सेलेक्ट किया। वहां पे एक बिल्डिंग जो कि बहत्तर हजार स्क्वायर फुट है, जिसमें कम से कम आज 800 जो आईटीशियंस काम कर रहे हैं। चार फ्लोर में ये जो प्रोडक्ट बनाने का काम उसमें हो रहा है, छह मंजिला सारी आपकी बिल्डिंग है। तो वहीं ये बखूबी ये जो चल रहा है, आज कंपनी ने कितने किस्म के प्रोडक्ट बना के तकरीबन तैयार हो गए हैं कंपनी के पास, तकरीबन 30 प्रोडक्ट तैयार हो गए हैं। और मजेदार बात यह है कि कंपनी ने जो सोचा था कि हमने हर एक आदमी को यहाँ पे, जिसको यहाँ फाउंडर बोला गया है जो जुड़ने वाले को, एक तो उनको इन्होंने औहदा दे दिया, एक उनको डेजिग्नेशन दे दिया, और उनको क्या डेजिग्नेशन दिया, छोटा मोटा नहीं दिया। उन्होंने कहा कि इस सिस्टम में जुड़ने वाला हर व्यक्ति जो होगा इस कंपनी का को ओनर होगा, इस कंपनी का मालिक होगा। जो प्रॉफिट इस कंपनी से होगा वो इस कंपनी के जितने भी फाउंडर जुड़ेंगे वो आपस में बांटेंगे, और इसी तरह जितने भी फाउंडर इसके साथ जुड़ेंगे उसमें से कोई भी ऐसा नहीं बचेगा जो यहाँ पे कमा के नहीं जाएगा। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि भाई कोई लूज करेगा, नहीं, लूज शब्द का नाम इस कंपनी ने अपनी डिक्शनरी से हटा ही दिया है। यहाँ सिर्फ आपको फायदा ही फायदा होने वाला है। यहाँ जितने भी आप जुड़ते हैं सबका इकोनॉमिक वेलबींग आपका होने ही वाला है। आप प्रश्न दूसरा ये उठता है कि भाई ये बिजनेस होगा कैसे? इतना हमने सोच लिया कि भाई दुकान भी आपको देंगे, सामान भी आपको देंगे, ग्राहक भी आपको ला के देंगे, आखिर ये करेगा कौन? क्या कंपनी इसके लिए बहुत सारे आदमी रखेगी जो कि ये सारा करेंगे? जी नहीं, कंपनी ने सिर्फ प्रोडक्ट बनाने के लिए यहाँ पे इंजीनियर्स रखे हैं जो कि बखूबी अपना काम कर रहे हैं, फिर बाकी काम कौन करेगा? आपको जानकर बड़ी खुशी होगी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कृत्रिम बुद्धि एक सॉफ्टवेयर में जो कि आसान कर देता है हमारा काम करने के लिए, उसमें कृत्रिम बुद्धि भी डाली गई ताकि वो सॉफ्टवेयर एक इंसान की तरह काम कर सके और आपके काम को जो आपने करना है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस काम को करे, ताकि किसी मनुष्य को यहाँ पे काम करना ही ना पड़े। अब प्रश्न बड़ा आसान आपका, ये बड़ा आसान दिखने वाला।
बिज़नेस लग रहा है कि यहाँ पे जब कुछ नहीं करना है तो इसका मतलब तो ये हुआ, यहाँ पे जो कंप्यूटर जानता है, जो नहीं जानता है, जो आईटी प्रोफेशनल है, जो बिल्कुल भी पढ़ा लिखा है नहीं, सिर्फ़ अपना दस्तखत भी नहीं कर सकता, थोड़ी सी कॉमन सेंस है, वो भी यहाँ पे इस बिज़नेस को उतनी ही बखूबी से कर सकता है जितनी बखूबी से एक बहुत बड़ा आईटीशियन आईटी का प्रोफेशनल कर सकता है। इतना सिंपल बना दिया गया है ये बिज़नेस, क्योंकि आपने यहाँ करना ही नहीं है। ये इस बिज़नेस को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करेगी। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी कोई रॉकेट साइंस नहीं है जिसको आप सोचेंगे कि भाई पता नहीं क्या बला होगी, हमारी समझ में तो ये आता ही नहीं है और ना आएगा। ऐसा भाई वो बिल्कुल भी नहीं है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आप हर रोज अपने प्रयोग में देखते हैं। जब आप गाड़ी चलाते हैं या गाड़ी में बैठते हैं, आपको अपना डेस्टिनेशन उस पर लगाना है गूगल मैप पे। उसके बाद एक लेडी या कोई दूसरी आवाज आपको आती रहती है कि इतने 50 मीटर के बाद आपने लेफ्ट मुड़ना है या राइट मुड़ना है। इसी तरह ड्राइविंग करते करते आप अपनी मतलब डेस्टिनेशन तक या आप अपने वहाँ जहाँ आपका पहुँचने का स्थान है वहाँ आप आसानी से पहुँच जाते हैं। यही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वो असेस कर रही है कि भाई कितने मीटर दूर से अगर लेफ्ट मोड़ेंगे इसको, आसानी से ये जो है वो अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे आजकल तो ऐसा भी है आ, कि बिना ड्राइवर के कार, बिना ड्राइवर, बिना इसके स्वचालित रोबोट जो कि सुरक्षा का काम करते हैं आजकल बड़े-बड़े नेताओं का, उनको किसी अपने साथ कोई गार्ड रखने की जरूरत नहीं होती। उनके रोबोट जो स्वयं चलित रोबोट्स है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वही सारी मदद उनकी करते हैं। तो कहने का तात्पर्य है, यहाँ भी ऐसे ही रोबोट जो बुद्धिमत्ता से परिपूर्ण है वही आपके लिए आपके बिजनेस में सहयोग के लिए काम करेंगे और उनकी वजह से ही आप यहाँ पे इतना बड़ा प्रॉफिट बनाएँगे। अब रही बात कि हमारे ग्राहक कौन से होंगे, क्योंकि आपके पास दुकान होगी, आपके पास सामान आ गया, आपके पास काम करने वाले जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया। अब तीसरी बात ये रही कि भाई ग्राहक आपके पास आएँगे कहाँ से? कि भाइयों अभी तक आपको पता है कि इंटरनेट यूजर इस धरा पे, इस सृष्टि पे 4.6 बिलियन है, मतलब 460 करोड़ है, जबकि इस पृथ्वी की कुल जनसंख्या जो 7.6 बिलियन है, 760 करोड़ की टोटल पॉपुलेशन इस धरा की है।
तो कहने का तात्पर्य है कि बहुत बड़ी मार्केट है ग्राहक की यहाँ पे, और जो फाउंडर हैं, जो आप लोग हैं, जो पाँच लाख अट्ठाईस हजार अभी तक जुड़ चुके हैं, वो पूरे सिस्टम का सिर्फ एक परसेंट होंगे। कहने का मतलब ये है, जिस दिन यहाँ पे दस करोड़ आदमी भी जुड़ जाएँगे तो दस करोड़ आदमी का वन परसेंट अगर आप निकालते हैं, एक करोड़ का वन परसेंट हुआ एक लाख, सौ लाख, एक लाख, ठीक है। अब दस करोड़ आदमी का हुआ दस लाख, इसका मतलब अगर दस करोड़ आदमी भी जुड़ते हैं तो दस लाख से ज्यादा फाउंडर इस कंपनी में नहीं रखे जाएँगे, ठीक है। परंतु यहाँ पे जुड़ेंगे कितने आदमी? यहाँ पे तो 460 या 500 करोड़ लोग जुड़ने वाले हैं। तो नेचुरली आप जितने भी फाउंडर जुड़े होंगे उनकी परसेंटेज एक परसेंट से भी कम रहने वाली है। मतलब जितने भी आप दुकानदारी का काम करेंगे उसकी जो परसेंटेज है एक परसेंट से भी कम रहेंगे, क्योंकि आप ही लोग ऐसे हैं फाउंडर जिनको हर किस्म की कंपनी, हर किस्म की जो सहूलियत है ये कंपनी मुहैया कराएगी। और इसमें आपको कितना पैसा देना है, अब इतना बढ़िया बिजनेस है जहाँ सब कुछ आपके व्याप पे किया जा रहा है। आप सोचते होंगे यहाँ पे तो बहुत सारा पैसा यहाँ पे चाहिए होता है इस बिजनेस के लिए, चाहिए होगा। जी नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। यहाँ पे सतानवे डॉलर, मतलब सतानवे डॉलर तो आपको अपना एक किस्म का हर साल का सब्सक्रिप्शन देना पड़ेगा, या आप यूँ सोचिए आपको अपनी दुकान के लिए जो लाइसेंस लेना पड़ेगा और जिसको आपको हर साल रिन्यू भी कराना पड़ेगा, उसकी जो कीमत है अभी शुरू में सिर्फ सतानवे डॉलर है। सतानवे डॉलर का मतलब आठ हजार दो सौ रुपये आपको यहाँ पहले देना पड़ेगा। उसके बाद जीवन भर आपने इस लाइसेंस की रिन्यूअल के लिए जेब से कुछ भी पैसा नहीं देना है। फिर अगले साल का पैसा कहाँ से आएगा? आपको ये जानकर बहुत ही प्रसन्नता होगी कि इस सिस्टम के साथ जो भी जुड़ेगा, जब से ये कंपनी लॉन्च हो जाएगी उस समय से एक सीक्रेट वॉलेट, वॉलेट, एक गोपनीय बटुआ आपके नीचे बनाया जाएगा, जिसमें हर रोज के कुछ ना कुछ पैसे आपके उसमें सेविंग के तौर पे डाले जाएँगे, जो कि एक साल में इतना पैसा जमा हो जाएगा उसमें, जिससे आपकी अगले साल की जो सब्सक्रिप्शन है पे हो जाएगी।
अगले साल की सब्सक्रिप्शन तो बहुत ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि पहले साल की जो सब्सक्रिप्शन है ये 90% डिस्काउंट पे है। मतलब अगर सौ रुपए किसी चीज की कीमत है, आपको ये दस रुपए में ही मिल रही है। इतना ये इतना सस्ता आपको ये देने की आ, कोशिश हुई है और दी भी जा रही है। तो कहने का तात्पर्य है, अगले साल जो आपने रिन्यूअल फीस देनी है, अगले साल जो आपने सब्सक्रिप्शन देनी है, वो मात्र मात्र एक नब्बे हजार के तकरीबन होगा। और ये जो नब्बे हजार है, आपने उसमें से एक भी नया पैसा नहीं देना है और आपने ध्यान भी नहीं रखना है कि कब देना है ये, क्योंकि आपका जो काम करने वाला, आपका जो नौकर बनाया गया है आपके नीचे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये हिसाब किताब सारा उसके पास ही रहेगा। ये वो खुद ही याद रखेगी कि मेरे मालिक को अगले साल जो सब्सक्रिप्शन होगी किस दिन देनी है, उस दिन वो भूल ही नहीं करेगी। आपको उसको नहीं बताने की जरूरत पड़ती, आपको उल्टा बताएगी दो कि आपकी कमीशन पे हो गई है, आपको याद रखने की जरूरत ही नहीं है। अभी भी जरूरत नहीं है और आज से 20 साल के बाद जरूरत भी जरूरत नहीं है। और हर एक आदमी की एक उम्र होती है, तो उस उम्र के पूरा होने के बाद, इस फाउंडर के इस धरा से जाने के बाद भी आपके जो फर्दर परिवार को है भी ये लाइसेंस फीस देनी ही नहीं पड़ेगी। कितना अच्छा सिस्टम है। दूसरा, जो आपकी दुकान का महीने का खर्च, जो आपके प्रोडक्ट के महीने का खर्च, जो ग्राहक को लाने के लिए आप दुकानें महीने का खर्च, वो कुल कुल सिर्फ आपको पंद्रह हजार तकरीबन आपको अपनी जेब से, यहाँ भी आपको सिर्फ एक बारी ही ये देना पड़ेगा जीवन में। जीवन में कहिए या पुश्त दर पुश्त का जितना भी आगे जो किराया पे होगा महीने का, प्रोडक्ट कॉस्ट होगी या ग्राहकों को लाने की कीमत होगी, वो आपने अभी दे देनी है पंद्रह हजार। फिर पुश्त दर पुश्त आपको ये पंद्रह हजार भी किसी को देना ही नहीं पड़ेगा। सिर्फ जीवन में आपने ये दो पेमेंट्स देनी है। और उसके बाद आपको अब ये चिंता सता रही होगी कि क्या मुझे कोई ग्राहक खुद भी तो नहीं लाना पड़ेगा। जी नहीं, यहाँ पे आपको सिर्फ खुद जुड़ना है। आपको इस व्यापार से इतनी इनकम आएगी जितना आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, चाहे आप अकेले भी जुड़ते हैं। परंतु जैसे हम सभी प्रयास कर रहे हैं, आपके पास जितने यहाँ पे तकरीबन तकरीबन आपके नियर अबाउट आप ये रखिए कि एक हजार फाउंडर जो जुड़ गए हैं, वो दिन रात सभी प्रयत्न कर रहे हैं आप लोगों को जोड़ने के लिए, नए आदमियों को जोड़ने के लिए, इसलिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस कंपनी में फाउंडर बनने का मौका मिले। अब अब वो अगर मेरे उससे जुड़ना है, मतलब मेरे लिंक से आपको जुड़ना है, मेरे स्पॉन्सरशिप से आपको जुड़ना है, तो नेचुरली आप मेरे इसका हिस्सा हो जाएंगे, टीम का हिस्सा हो जाएंगे। इसमें फर्क क्या रहेगा, आप अकेले जुड़ेंगे तो यहाँ होगा कैसे, पहले महीने आपको कितने ग्राहक देने हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही डिसाइड करेगी कि कितने ग्राहक उनके पूरे पैनल में हैं, क्योंकि उन्होंने सबको यहाँ बराबरी से देने हैं। तो सबको ये मान के चलिए कि उन आपको तीन आदमी मिलते हैं। अब एक आदमी से अगर आपको बीस रुपए का नेट प्रॉफिट भी मिलता है तो आपको साठ रुपए का प्रॉफिट पहले महीने प्राप्त होगा, जो कि चार साढ़े चार हजार रुपए का प्रॉफिट होता है। ठीक है, परंतु यदि आप कुछ अपने ग्राहक खुद ही पहले ढूंढ के लाते हैं, आपके ग्राहक कौन से, मतलब आप किसको जोड़ेंगे अपने साथ पहले, ग्राहक तो नहीं हम बोलेंगे उनको, आप किसको जोड़ेंगे, आप फाउंडर को ही जोड़ेंगे। मानो आपने अपने साथ अपने स्पॉन्सरशिप में दस फाउंडर जोड़ दिए, तब क्या होने वाला है? क्योंकि जैसा मैंने कहा, यहाँ हर व्यक्ति को जो यहाँ पे जुड़ा है एज फाउंडर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जितने भी रश बाद में आएगा जुड़ने वाला, वो आपके नीचे ही डिवाइड करके आपको दिया जाएगा। अब बात ये रही कि आपने दस जोड़े हैं, हर एक आदमी को अगर तीन तीन हिस्से में आते हैं तो यहाँ भी फिर दस तीन तीस आदमी तो आपको सिस्टम देगा, क्योंकि आपने दस फाउंडर पहले ही रहा रखे हैं, हर एक फाउंडर को तीन आदमी मिलने हैं, क्योंकि वो फाउंडर आपकी टीम के हैं, इसलिए जो तीस आदमी आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दे रही है वो भी आपकी ही टीम का हिस्सा गिने जाएंगे। जैसे कितने हो गए आपके टीम पर, तीस आपको जो मशीन ने दिए और दस जो आपने लाए थे, चालीस आदमी आपके नीचे टीम में हो गए। अब एक व्यक्ति से आपको, जैसा मैंने बताया, बीस डॉलर का प्रॉफिट भी होगा, तो यहाँ चालीस आदमियों से आपको चार दूने आठ, आठ सौ डॉलर का आपको प्रॉफिट पहले महीने होगा। आठ सौ डॉलर का मतलब आठ आठ चौसठ, चौसठ हजार या पैंसठ हजार रुपए आपके शुरू होंगे। अकेले जुड़ेंगे तो साढ़े चार हजार। अगर आपने दस आदमी जोड़ लिए, फाउंडर जोड़ लिए अपने साथ बता के, डबल फ़ायदा होगा आपको। एक तो आपको पहले महीने की जो आ, जो प्रॉफिट है वो चौसठ हज़ार हो जाएगा। दूसरा, वो जो आपने दस आदमी जुड़े हैं, ठीक है ना, दस आदमी जो जुड़े हैं वो भी एक कमाई करने लग जाएँगे आपकी वजह से, वो भी उनको भी तीन तीन आदमी जो मिले, जिसका बेनिफिट आपको मिला उनको भी मिलेगा। तो बात अब बढ़कर स्पष्ट हो गई कि भाई जितने ज़्यादा आप लोग अपने साथ जुड़ेंगे, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप फाउंडर बनाने की कंपनी की कोशिश करेंगे, इस कंपनी में जोड़ने का प्रयत्न करेंगे, तो आप ये मान के चलिए जितनी बड़ी टीम उतने बड़ा प्रॉफिट आपको पहले महीने आएगा। यहाँ हमने बहुत बड़े बड़े सपने देखे हैं कि भाई जैसे ही मुझे इससे पैसा आना शुरू होगा, मैं अपने बच्चों के लिए ऐसा करूँगा, मैं अपना अपने भाई बहनों के लिए ऐसा करूँगा, या मैं अपने पेरेंट्स के लिए ये चीज़ लाऊँगा, वो चीज़ लाऊँगा, अपने लिए मैं मकान बनाऊँगा, अपने लिए मैं गाड़ी लूँगा। वो उतना जल्दी आप कर सकते हैं जितनी ज़्यादा से बड़ी से बड़ी टीम आपकी बन जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर आप अकेले जुड़ते हैं तो भी आप ये सभी चीजें करने वाले हैं, तो परंतु उसमें आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। हो सकता है आपको इतना धन कमाने में एक साल लगता हो, डेढ़ साल लगता हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा फर्क पड़ेगा कि अगर कोई अपनी टीम बनाता है, जिस लेवल पे मानो वो दो साल में पहुँच जाता है कमाई के जिस लेवल पे, तो हो सकता है जो अकेला जुड़ता है उसको उस लेवल तक पहुँचने के लिए पाँच साल लगे, छह साल लगे। तो इतना बढ़िया ये सिस्टम है कि यहाँ जो आप खुद भी काम करेंगे उसका भी आपको फायदा होने वाला है। सिर्फ यहाँ होने वाला क्या नहीं है कि जैसे किसी एमएलएम स्कीम में या नेटवर्किंग स्कीम में आपको जो काम करते हैं उससे आपको कमीशन यहाँ प्राप्त होती है। यहाँ पे आपको जिस आदमी को आप जोड़ेंगे उससे आपको किसी भी किस्म की कमीशन यहाँ पे आपको मिलेगी नहीं, ठीक है ना। आपको बेनिफिट बाद में होगा बिजनेस में, <clears throat> ये तो अवश्य है, परंतु यहाँ कमीशन नहीं मिलेगी। इसलिए नहीं मिलेगी क्योंकि ये प्योर आईटी टूल्स का बिजनेस है। यहाँ पे प्योर आदमी आपके साथ जो रियल आदमी वो जुड़े हैं, आपके साथ जो रियल आदमी है वो एज ग्राहक जुड़ेंगे। यहाँ पे कोई भी चीज फिलहाल जो है वो मोटा मोटी तौर पे आर्टिफिशियल नहीं है। यहाँ पे आर्टिफिशियल व्यक्ति भी आपके नीचे जुड़ने वाले हैं एज ग्राहक। जैसे ही आपके नीचे 125 लोग जुड़ चुके होंगे, चाहे वो आपने खुद जोड़े हैं या फिर आपको कंपनी ने जोड़ के दिए 125, वैसे ही आपकी जो आईडी है तीन हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी, तीन कोड उसके बन जाएँगे। मतलब कहने का ये है कि जैसे मैं अकेला अभी ये कमा रहा हूँ, जितनी बड़ी टीम होगी उसके माध्यम से कमा रहा हूँ, मेरी तरह कमाने वाले तीन व्यक्ति आर्टिफिशियल तौर पे यहाँ क्रिएट किए जाएँगे और उन तीनों की भी जो इनकम है वो भी आपका जो वॉलेट होगा उसमें प्रतिदिन रियल टाइम पे आपके वॉलेट में आते रहेंगे। आप उसको पैसे को इनकैश कर सकते हैं बड़े आराम से। ये जो आर्टिफिशियल है, जैसे तीन जुड़े, जब उनके भी 125 25 हुए, उनके तीन तीन आगे बाइफरकेट हो गए, जब उनके भी 125 25 गए, उनके तीन तीन आगे बाइफरकेट हो गए। यहाँ पे तो सिस्टम ऐसा है, यदि यदि आपके पास भविष्य में एक लिमिट होगी कि उससे आधा ज्यादा आदमी आपके पास जुड़ी ही नहीं रहे, तो आपकी ये जो ट्रिपल एंट्री बोनस इसको बोलते हैं, तीन तीन आदमी जो आपके नीचे आर्टिफिशियल जुड़ना कोड के माध्यम से जुड़ रहे हैं, वो जो है वो इतने ज्यादा हो जाएँगे कि आपके रियल आदमियों की भी यहाँ जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, प्रॉफिट तब भी आपको आता रहेगा।
जाएगी। ओबामा के सेक्रेटरीट ऑफ़िस ने और ऑक्सफोर्ड ने भी कह दिया है कि एआई और रिबोट आ गए हैं। ये जो एआई और और रिबोट जो आ गए हैं, ये रिपीटेटिव नेचर की जॉब्स होंगी, इनको खत्म कर दिए, खत्म कर देंगी जॉब्स को। ऑटोमेशन डाला जाएगा। ऑटोमेशन कहाँ डाला जाएगा? ऑटोमेशन उस रिपीटेटिव जॉब्स में डाला जाएगा। ह्यूमन और कंप्यूटर के डायनामिक जोड़ने वाले सफल हो जाएँगे। एवोल्यूशन से रेवोल्यूशन की ओर जा रहे लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए तो कहा जाता है ये रेवोल्यूशनरी प्लेटफॉर्म है। रेवोल्यूशन मींस क्रांति। ये क्रांति first time in all world में हुई है। हर कंपनी सारा का सारा पैसा खुद खा जाती है। एमएलएम कंपनीज़ में होता है। हमारे एस जी जिन्होंने लोगों की जेब में पैसा डालने के बारे में सोचा है, ये ये पे स्ट्रक्चर को देखिए, इसमें रेजिडुअल इनकम में बहुत सी कंपनीज़ कलेक्टिव मनी को ही यूज़ करती हैं और लोन लेती हैं, बट एस जी के पास सरप्लस मनी है। हमारे 97 डॉलर हमारी कंपनी हमसे, जैसे कि हमें अभी अमर चंद जी ने बताया था कि एक कंपनी को लाइसेंस लेने के लिए 97 डॉलर लिए गए हैं और ये 97 डॉलर हमारे ही ऊपर यूज़ होंगे। ग्लोबल देखिए कंपनी का, हमारा 10 से 12 और कंपनियों का 10 से 12 कंपनियाँ ही होती हैं। हमारी कंपनी के पास 100 प्लस कंपनीज़ हैं। लीगलिटी देखिए, हमारी कंपनी में 15 लाइसेंस लिए हैं और लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी कर रही है। और हमारे एक एक हमारा बहुत ही एक सुनहरा एक अच्छा सा प्रोडक्ट वो एकेडमी लॉन्च हो चुका है।
कंपैरेटिवली दूसरी कई कंपनियों के लीगल डॉक्यूमेंट पूरे ही नहीं होते और वो पाँच छह महीने में स्कैम कर जाती हैं। हमारे देखिए कंपनी के भी पाँच लाख प्लस फाउंडर हो चुके हैं, जिस कंपनी के अभी सॉफ्ट लॉन्च भी नहीं हुआ, और क्या यह सफलता का प्रतीक नहीं है? Each and everything is our own. हमारे पास देखिए ऑफिस है, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनीज हैं।